नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का यहाँ पर JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सबका यहाँ पर स्वागत है। तो दोस्तों आज है यहाँ पर 10 January और हम लोग यहाँ पर आज झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन है वो हम लोग यहाँ पर आज देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स है, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और डेली मॉर्निंग में यहाँ पर छः बजे जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो आती है, तो आप इसे देखा करें। और साथ ही आप हमारे Telegram group में ज्वाइन कर लीजिए, आपको वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा Telegram group का, आप वहां पर क्लिक कर हमारा Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं। डेली शाम के सात बजे वहाँ पर टेली टेलीग्राम में आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाती है, तो आप Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, आप पीडीएफ वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज के यहाँ पर 10 January के झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चन जो भी हो सकते हैं वो हम लोग यहाँ पर आज देखते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है यहाँ पर, पैंसठवीं राष्ट्रीय स्कूली सिलंबन प्रतियोगिता में झारखंड के खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो पैंसठवीं राष्ट्रीय स्कूली सिलंबम प्रतियोगिता में झारखंड के खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। कुल सात पदक यहाँ पर जीते हैं। कितने जीते हैं? कुल सात पदक यहाँ पर जीते हैं। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। पैंसठवीं राष्ट्रीय स्कूली सिलंबन प्रतियोगिता में झारखंड के खिलाड़ियों ने कुल सात पदक जीते हैं। चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो झारखंड के खिलाड़ियों ने अलग अलग आयु वर्ग में राष्ट्रीय स्कूली सिलंबन प्रतियोगिता दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में कुल सात पदक अपने नाम किए हैं। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर दिल्ली आया तो दिल्ली के बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। तो दिल्ली जो है यहाँ पर आपका आ, इंडिया का कैपिटल है और साथ ही साथ जो है यहाँ पर यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है यहाँ पर, और ये भारत की राजधानी भी दिल्ली है। यहाँ पर मुख्यमंत्री जो है वो कौन है? यहाँ पर अरविंद केजरीवाल हैं। और यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो कौन है? अनिल बैजल है। कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो कौन है? अनिल बैजल हैं। तो इतना आपको यहाँ पर दिल्ली के बारे में जानकारी रखनी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर डीएसपीएमयू में होने वाली कार्यक्रम संकाय संवर्धन कार्यक्रम का विषय क्या है? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी में होने वाली कार्यक्रम संकाय संवर्धन कार्यक्रम का विषय क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, पर्यावरण संरक्षण और इसकी चुनौतियाँ। क्या इस विषय रखा गया है? पर्यावरण संरक्षण और इसकी चुनौतियाँ। तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी में यहाँ पर कार्यक्रम होने वाला है संकाय संवर्धन कार्यक्रम, और इसका विषय जो रखा गया है, थीम जो रखा गया है वो क्या रखा गया है? पर्यावरण संरक्षण और इसकी चुनौतियाँ।
चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में 21वीं सदी में पर्यावरण संरक्षण और इसकी चुनौतियां विषय पर संकाय संवर्धन कार्यक्रम का आयोजन होने जा रहा है। यह कार्यक्रम 27 January से 2 यहाँ पर देख लीजिए फरवरी तक आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन मानव संसाधन विकास मंत्रालय एवं हंसराज कॉलेज नई दिल्ली के सहयोग से किया जाएगा। तो DSPMU में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में यहाँ पर आपका संकाय संवर्धन कार्यक्रम का आयोजन होने जा रहा है आपका 27 January से 2 फरवरी तक। और इसका थीम जो रखा गया है वो क्या रखा गया है, पर्यावरण संरक्षण और इसकी चुनौतियाँ। अब यहाँ पर DSPMU आया, चलिए हम लोग यहाँ पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए इसका DSPMU का फुल फॉर्म जो है वो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी है। इसकी स्थापना वर्ष 1926 में की गई थी। और यहाँ पर देख लीजिए रांची कॉलेज को ही नाम बदलकर जो है यहाँ पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी कर दिया गया है 2017 में, और इसे यूनिवर्सिटी का मान्यता भी दे दिया गया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, प्रश्न है यहाँ पर झारखंड में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास परियोजना के कार्यान्वयन में किस संस्था को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पर इसका ऑप्शन जो है वो नहीं लिखा गया है। इसका राइट आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एजुकेटर एक्स्ट्रॉर्डिनर लिमिटेड को। किसको? एजुकेटर एक्स्ट्रॉर्डिनर लिमिटेड को यहाँ पर संस्था है एक यहाँ पर, और उसी को यहाँ पर दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास परियोजना के कार्यान्वयन में इस संस्था को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है पूरे देश भर में। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास परियोजना के कार्यान्वयन में सही यहाँ पर एजुकेटर एक्स्ट्रॉर्डिनर लिमिटेड को संस्था को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए झारखंड में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास परियोजना के कार्यान्वयन में केंद्र सरकार ने एक्स्ट्रॉर्डिनर एजुकेटर लिमिटेड को नंबर 1 एजेंसी के लिए पुरस्कृत किया है। तो यहाँ पर जो दीनदयाल यहाँ पर उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास परियोजना है वो यहाँ पर क्यों, कौन सी योजना है उसके बारे में यहाँ पर देख लीजिए। तो केंद्र सरकार ने ग्रामीण युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना जो है वो शुरू की थी। अभी भी ये जो योजना है वो चल रही है और इसकी शुरुआत 25 सितंबर वर्ष 2014 को किया गया था। तो ये आप यहाँ पर याद रखिएगा, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना जो है यहाँ पर युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है और उन्हें जॉब के लिए जो है वो प्रिपेयर किया जाता है, यहाँ पर तैयार किया जाता है ताकि वो उनको कुशल किया जाता है ताकि वो रोजगार पा सके और अपना जीवन यापन कर सके। और इसकी शुरुआत 25 सितंबर वर्ष 2014 को किया गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर झारखंड के किस जिले ने देश भर में शीर्ष पाँच आकांक्षी जिलों की सूची में अपनी जगह बनाई है? तो झारखंड के किस जिले ने देश भर में शीर्ष पाँच आकांक्षी जिलों की सूची में अपनी जगह बनाई है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा, लातेहार जिला। कौन सा जिला? लातेहार जिला है यहाँ पर, जो कि झारखंड में शीर्ष पाँच आकांक्षी जिलों की सूची में पूरे देश भर में तीसरे पायदान पर रहा है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो शिक्षा के क्षेत्र में तेजी से विकास के लिए झारखंड के लातेहार जिले को देश भर के आकांक्षी जिले में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। कौन सा स्थान? तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है आकांक्षी जिलों में। नीति आयोग द्वारा जारी सूची सूची में शीर्ष पाँच जिलों में देश के देश में पहले स्थान पर त्रिपुरा त्रिपुरा की जो यहाँ पर कदलाई जिला है वो जिला यहाँ पर पहले स्थान पर रहा है। और सूची में जो उड़ीसा के दो जिले हैं, रायगढ़ जो है दूसरे स्थान पर है और कंधमाल यहाँ पर चौथे स्थान पर है एवं हरियाणा का एक जिला है जो कि पाँचवें स्थान पर है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर लातेहार जिला जो है वो सही आंसर हो जाएगा। Option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। यह आकांक्षी योजना क्या है, चलिए अब यहाँ पर देख लेते हैं। और साथ ही यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कुल जो है वो एक करोड़ रुपया का यहाँ पर जो है वो लातेहार जिला को प्रोत्साहन राशि देगा। यहाँ पर केंद्र सरकार द्वारा लातेहार जिले को दिया जाएगा। कुल जो है वो यहाँ पर एक करोड़ प्रोत्साहन राशि दी जाएगी लातेहार जिला को। चलिए यहाँ पर ये आकांक्षी योजना के बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। तो यह कार्यक्रम जिले के समग्र सुधार के लिए है। इसमें स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन और कौशल विकास, सड़क, जल उपलब्धता कराना है। तो इसमें समग्र विकास की यहाँ पर यह योजना है, आकांक्षी योजना, और ये जिले लेवल की यहाँ पर जिला स्तर की ये योजना है। और इसमें सभी तरह की जो है यहाँ पर सुविधाएँ होती है वो उपलब्ध कराई जाती है। हर चीज़ का यहाँ पर डेवलपमेंट देखा जाता है। तो आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। शीर्ष पाँच जिलों में लातेहार, झारखंड का लातेहार जिला तीसरे पायदान पर रहा है आकांक्षी योजना में। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड की राजधानी रांची स्टेशन पर 24 घंटे एम्बुलेंस सेवा किसकी मदद से शुरू की जा रही है? झारखंड की राजधानी रांची स्टेशन पर 24 घंटे एम्बुलेंस सेवा किसकी मदद से शुरू की जा रही है? तो इसका यहाँ पर सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इज राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। कौन, किसकी कंपनी से, किसकी सहायता से? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की सहायता से यहाँ पर झारखंड की राजधानी रांची स्टेशन पर, रेलवे स्टेशन पर 24 घंटे एम्बुलेंस सेवा की उपलब्धता कराई जाएगी। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की मदद से यहाँ पर 24 घंटे एम्बुलेंस सेवा की जो है यहाँ पर उपलब्धता करवाई जाएगी। चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो रांची रेलवे स्टेशन पर 24 घंटे एम्बुलेंस की सेवा जिला प्रशासन और इंडियन ऑयल के सहयोग से सेवा शुरू की जा रही है। रांची जिले के नामकुम में 40 आंगनबाड़ी केंद्रों को मॉडल केंद्र बनाने में भी Indian oil corporation CSR fund के तहत सहयोग कर रहा है। और यहाँ पर जी रांची जिला प्रशासन और आईओसी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के बीच में सितंबर 2019 में करार हुआ था। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इज राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। आई इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की मदद से रांची रेलवे स्टेशन पर 24 घंटे एम्बुलेंस सेवा की उपलब्धता कराई जाएगी। अब यहाँ पर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन आया, चलिए उसके बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। तो इस आईओसी का फुल फॉर्म है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। तो ये पेट्रोलियम और अन्य पदार्थ जो है वो बनाती है। इसकी स्थापना जो है यहाँ पर उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी, वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर एडेक्स इंडिया रिसर्च 2019 के अनुसार सबसे लोकप्रिय सेलिब्रिटी किसे घोषित किया गया है? एडेक्स इंडिया रिसर्च 2019 के अनुसार सबसे लोकप्रिय सेलिब्रिटी किसे घोषित किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। कौन से? महेंद्र सिंह धोनी है, जो कि एडेक्स इंडिया रिसर्च 2019 के अनुसार सबसे लोकप्रिय सेलिब्रिटी है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। तो एडेक्स इंडिया रिसर्च 2019 के अनुसार सबसे लोकप्रिय सेलिब्रिटी कौन है? महेंद्र सिंह धोनी है। Option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी जनवरी 2019 से लेकर नवंबर 2019 तक इंडिया एडेक्स के रिसर्च में यह बात सामने आई है कि विज्ञापनों के मामले में धोनी सबसे लोकप्रिय सेलिब्रिटी हैं। तो एडेक्स जो है यहाँ पर विज्ञापनों के मामले में यहाँ पर सबसे जो यहाँ पर देख लीजिए लोकप्रिय सेलिब्रिटी है वो कौन है? महेंद्र सिंह धोनी है। अब यहाँ पर महेंद्र सिंह धोनी आए हैं, तो चलिए इनके बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी जो है वो एक क्रिकेटर है, आप सभी को पता है, और यह इनके नेतृत्व में 2007 में आईसीसी वर्ल्ड टी ट्वेंटी यहाँ पर टीम इंडिया जीती थी। वर्ष 2010 और 2016 में यहाँ पर एशिया कप भारतीय टीम जीती थी। वर्ष 2011 में आईसीसी वर्ल्ड कप इन्होंने देश को दिलवाया था और वर्ष 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी इनके नेतृत्व में जीती थी टीम इंडिया। और इनके जो अवार्ड दिया गया है वो देख लीजिए, प्रमुख अवार्ड दिया गया है और ये अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि वर्ष 2007 में देख लीजिए यहाँ पर राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था और वर्ष 2009 में पद्मश्री दिया गया था और 2018 में पद्म भूषण दिया गया है। तो आप इतना इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स है वो आप याद रखिएगा, ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं अवार्ड्स वाले। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य के कितने जिलों में अभिभावक शिक्षक दिवस मनाया गया? राज्य के कितने जिलों में अभिभावक शिक्षक दिवस मनाया गया? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा, बारह जिलों में। कितने जिलों में? बारह जिलों में, राज्य के बारह जिलों में अभिभावक शिक्षक दिवस मनाया गया। Option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ये अभिभावक शिक्षक दिवस क्या है, चलिए हम लोग यहाँ पर इसके बारे में डिटेल्स में देख लेते हैं। तो राज्य के बारह जिला हजारीबाग, रामगढ़, कोडरमा, चतरा, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, रांची, खूंटी, गुमला और यहाँ पर देख लीजिए लोहरदगा, सिमडेगा जिले के सरकारी विद्यालयों में अभिभावक शिक्षक दिवस मनाया गया। अभिभावक शिक्षक दिवस ये साथ में आप यहाँ पर पढ़िएगा, अभिभावक शिक्षक दिवस मनाया गया। इसमें अभिभावकों को बताया गया कि कक्षा के आधार पर बच्चे को शैक्षणिक स्तर क्या होना चाहिए एवं अभिभावकों को शपथ दिलाया गया कि वह अपने बच्चों को स्कूल जरूर भेजेंगे। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी इज राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अभिभावक शिक्षक दिवस राज्य के बारह जिलों में आयोजन किया गया। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी से यहाँ पर देख लीजिए सी इज राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और आंसर ऑफ द डे है यहाँ पर कल जो है आपसे प्रश्न पूछा गया था, हाल ही में लॉन्च हुए novel the day after my funeral के लेखक कौन है? हाल ही में लॉन्च हुए novel the day, day after my funeral के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, निखिल कुशवाहा है। कौन है? निखिल कुशवाहा है। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो रांची के निखिल कुशवाहा की novel the day after my funeral पुस्तक सर्वाधिक बिक्री की सूची में शामिल रहा है। इस पुस्तक में एक आत्मा की कहानी है और निखिल कुशवाहा की अन्य पुस्तकें जो है यहाँ पर सिक्सटीन मिस्टेक्स, द वार्मिंग मून और द यहाँ पर देख लीजिए और हार्ट ऑफ बुलेट्स लिख चुके हैं। इनकी पुस्तकें अमेजन की पेन टू पब्लिश 2019 में शामिल है। तो अमेजन में यहाँ पर एक प्रतियोगिता होती है पेन टू पब्लिश, जिसमें कि नोवेल्स और जो यहाँ पर राइटर्स होते हैं उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और निखिल कुशवाहा की पुस्तक जो है यहाँ पर इस pen to publish Amazon page pen to publish 2019 में शामिल रही थी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इज राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। The day after my funeral पुस्तक के जो लेखक हैं वो कौन है? निखिल कुशवाहा हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं। यहाँ पर आज का प्रश्न है, राज्य में मोनोक्राफ्टिंग योजना किससे संबंधित है? राज्य में मोनोक्राफ्टिंग योजना किससे संबंधित है? तो यहाँ पर इस आपके ऑप्शन यहाँ पर चार हैं। पहला ऑप्शन जो है देख लीजिए, रबी फसल से दलहन की पैदावार बढ़ाना। तीसरा जो ऑप्शन है हस्तनिर्मित वस्तुओं का बढ़ाना बढ़ावा, या फिर चौथा ऑप्शन जो है बांस से बनी वस्तुओं को बढ़ावा। तो आपको सही कमेंट आंसर जो है वो कमेंट करके बताना है आपको यहाँ पर कि इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। कोशिश करिएगा इसका आंसर करने की, ठीक है। तो ये थी यहाँ पर आज की JHARKHAND CURRENT AFFAIRS के महत्वपूर्ण क्वेश्चन और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। तो जरूर लाइक करिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों अगर तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि यहाँ पर झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चन जो है वो देख सकें।